Hello viewers, Rachna's creation करछी से कलम तक में आपका स्वागत है। आज मैंने बनाया 50 लोगों के लिए Mix Vegetable Pulao. तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले यहाँ पे मैंने बड़े साइज़ का पतीला यानी कि भगोना ले लिया। इसमें डाला है सरसों का तेल। सरसों का तेल डालना है इसमें 2 से 2.5 कटोरी, क्योंकि यहाँ 50 लोगों का बना रहे हैं तो तेल भी इसमें ज़्यादा लगेगा। तो मैंने यहाँ डाल दिया 2 से 2.5 कटोरी सरसों का तेल। जब सरसों का तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें तड़का देंगे। तड़के में डालेंगे 6 से 7 तेज पत्ते। इसके अलावा 2 से 3 चम्मच के करीब जीरा, खड़ा जीरा, 7 से 8 छोटी इलायची, 7 से 8 टुकड़े दालचीनी के और 1 चम्मच खड़ा काली मिर्च। तो ये कुछ खड़े मसाले हैं और ये वो खड़े मसाले हैं जो स्वास्थ्य मंत्रालय, आयुष मंत्रालय ने इन दिनों यानी कि Lockdown और कोविड-19 Corona के समय में खाना कंपलसरी किया है कि आप इसको ज़रूर खाइए। तो ये वो सामग्री है जिसका मैंने तड़का दिया। ये जो मैं Pulao बना रही हूँ उन लोगों के लिए बना रही हूँ जिनको खाना अवेलेबल नहीं हो पा रहा है। तो मैंने सोचा कि सारी सब्जियाँ मिला के एक मिक्स Veg पुलाव और चटनी बना के उन लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करूँ। तो मैंने घर पे ही बनाया उनके लिए। यहाँ पे मैंने 7 से 8 प्याज बड़े बड़े लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया है और प्याज का तड़का दिया। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जब भी आप Mix Vegetable Pulao अपने घर पे बनाते हैं तो आपको प्रोसेस यही करना है, आइटम्स यही रखने हैं, सामग्री आपकी यही लगेगी, बस मात्रा जो है उस अकॉर्डिंग कम हो जाएगी। यहाँ हम 50 लोगों के लिए बना रहे हैं इसलिए सारी चीज़ों की मात्रा भी बहुत ज़्यादा है। और अब हम लोग इसको प्याज को 2 से 3 मिनट हल्का ब्राउन होने तक भूनेंगे। बहुत ज़्यादा बिरयानी की तरह प्याज को लाल करने की ज़रूरत नहीं है, बस हल्का ब्राउन करना है प्याज को। तो 2 से 3 मिनट में ये प्याज ब्राउन हो जाएंगे। अब इसमें हम डालेंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। तो लहसुन अदरक का पेस्ट मैंने घर पे ही बनाया है। 3 पूरी लहसुन, पूरा लहसुन और एक बड़ा टुकड़ा अदरक का 2 से 3 चम्मच पानी डाल के मिक्सी की जार में पेस्ट बना लिया है। तो तैयार हुआ है पूरा 1 कटोरी लहसुन अदरक का पेस्ट। लहसुन और अदरक दोनों अभी खाना बहुत ही ज़रूरी है आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए। और ये मैंने डाल दिया 5 से 6 टमाटर, लंबे लंबे कटे हुए टमाटर। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। तो मसाले जो आपके मसालों के डब्बे में होंगे, कुछ सारे मसाले वही हैं आपके मसालों के डब्बे में अवेलेबल मसाला। ये मैंने डाला है 5 से 6 आलू बड़े बड़े टुकड़ों में कटे हुए। पहले हम लोग सारे वेजिटेबल्स ऐड कर लेते हैं। तो मैंने डाल दिए आलू, टमाटर, 3 से 4 शिमला मिर्च कटी हुई, 2 गोभी बड़े बड़े टुकड़े में कटे हुए, ताकि चावल में गोभी अच्छे से दिखे, ना कि गल के उसके साथ मिक्स हो जाए, इसलिए बड़े टुकड़ों में गोभी को बॉईल किया है। ध्यान रहे कि सारी सब्जियों को गर्म पानी, सोडा या नमक डाल करके धुल के ही यूज़ करें।
इसके बाद मैंने डाल दिया न्यूट्रीला बड़ी, जो गर्म पानी में बॉयल कर करके रखा है। न्यूट्रीला की सोयाबीन की बड़ी है। तो ये न्यूट्रीला बड़ी सोयाबीन बड़ी जो है वो है पूरा एक डब्बा बड़ी जो था उसको मैंने बॉयल कर लिया है गर्म पानी में। ये फ्रोज़न मटर है जो फ्रिज में हम लोग स्टोर करके रखते हैं। फ्रोज़न मटर गर्म पानी में धुल करके इस्तेमाल कर रहे हैं, पूरा एक कटोरी फ्रोज़न मटर। तो बेसिकली जब भी आप Mixed vegetable pulao बनाते हैं तो घर में जितनी सब्जी अवेलेबल हो सबका इस्तेमाल करें। फिर यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है स्वाद अनुसार, 4 चम्मच नमक पड़ेगा क्योंकि चावल जब पक जाएगा तो उसको नमक की ज़रूरत पड़ती है। चावल फूलने के बाद नमक कम हो जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पे डाला है 5 चम्मच नमक, वेजिटेबल्स के अकॉर्डिंग भी और चावल के अकॉर्डिंग भी। इसके बाद डालेंगे इसमें 1 से 1.25 चम्मच हल्दी का पाउडर, लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। चावल बहुत ज़्यादा तीखा नहीं अच्छा लगता है तो यहाँ पूरा 50 लोग के लिए बना रहा तो उस अकॉर्डिंग मैंने 4 चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला। धनिया पाउडर 6 चम्मच धनिया पाउडर, छोटे वाले चम्मच से 6 चम्मच, गरम मसाला पाउडर 2 चम्मच। और इसके अलावा मैंने यहाँ पे इस्तेमाल किया है बिरयानी मसाला। बिरयानी मसाला ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप बिरयानी मसाले का इस्तेमाल कर लीजिए और बिरयानी मसाला 3 से 4 चम्मच ऐड कर दीजिए। और अगर आपके पास बिरयानी मसाला नहीं है तो गरम मसाले की मात्रा को बढ़ा दीजिए। जैसे 2 चम्मच गरम मसाला जो मैंने इस्तेमाल किया है उसको आप 6 चम्मच कर दीजिए बिरयानी मसाला अगर नहीं है तो। मैंने यहाँ पे 4 चम्मच बिरयानी मसाला और 2 चम्मच गरम मसाला डाला। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्लेम को तेज़ ही रखेंगे क्योंकि ज़्यादा मात्रा में बना रहे हैं तो तेज़ फ्लेम में सब्जियां जल्दी पानी ना छोड़ दे धीमे आंच पे, इसलिए तेज़ फ्लेम पे ही सब्जियों को भून लेंगे। और सब्जी ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, बेसिक है कि आपका मसाला जो है ये इसमें डाला है उसको भूनने की ज़रूरत है। तो मसाले को मिक्स कर लेंगे, 10 मिनट तक के लिए इसको ढक देंगे। तब तक हम क्या करेंगे, चावल ले लेंगे। चावल मैंने यहाँ पे लिया है 10 ग्लास। 10 ग्लास चावल को अच्छे से धुल कर लेंगे जब तक कि ये मसाले भुन रहे हैं। तो ये मिक्स वेज बिरयानी या मिक्स वेज पुलाव जो आप बना रहे हैं, वैसे जब बिरयानी बनाते हैं तो थोड़ा अलग प्रोसेस से बनाते हैं, उसमें दही का इस्तेमाल होता है। ये हम पुलाव बना रहे हैं और ये कितना हेल्दी है इसलिए क्योंकि इसमें हमने बहुत सारी सब्जियों का इस्तेमाल किया है। जितनी सब्जियां इस समय अवेलेबल थी मैंने वो सारी सब्जियों का इस्तेमाल कर लिया। अब ये मसालों ने पानी छोड़ दिया, मसाले थोड़े भुन गए हैं। अब हम इसमें क्या करेंगे, चावल को ऐड करेंगे, चावल को मिक्स करेंगे। तो चावल अच्छे से धुल लिया, 10 गिलास चावल, उसको अब इसमें मिला देते हैं। चावल को भूनने की ज़रूरत नहीं होती है ज़्यादा इसमें, इसलिए कहते हैं कि अगर इस समय Lockdown के समय किसी के लिए खाना बनाना है जो हेल्दी भी हो और टेस्टी भी हो और थोड़ा इजी वे में आप अकेले बना भी सकते हैं, तो वो सबसे अच्छी रेसिपी होती है ये Mixed vegetable pulao.
क्योंकि ये हेल्दी भी होती है, आसानी से आप बना भी सकते हैं। अकेले अगर आप हैं तो अकेले भी बनाकर लोगों को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं और टेस्टी भी होती है। साथ में सिर्फ आपको एक चटनी पीसनी है। मैंने यहाँ पे पुदीना धनिया की चटनी तैयार कर ली है साथ में देने के लिए। अब इसको चावल में अच्छे से बराबर से सारे उसको मिला देना है ताकि मसाले और सब्जियां नीचे ना रहें, पूरे चावल में इक्वली मिली हुई हो, बराबर से मिली हुई। तो मीडियम फ्लेम करके इसको अच्छे से पहले मिक्स कर लीजिए, उसके बाद ही पानी डालिए। तो मैंने इसको पूरे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं आपको बताऊंगी कि पानी किस अंदाज से डालना है। तो जितने गिलास आपने पानी चावल लिए हैं उतने ही गिलास इसमें पानी ऐड करेंगे, उसके अलावा एक गिलास एक्स्ट्रा ऐड करेंगे जो कि बैलेंस करता है। तो अब इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है और अब पानी 10 गिलास मैंने चावल लिया है तो 10 गिलास पानी के अलावा एक गिलास एक्स्ट्रा, यानी मैं यहाँ पे डालने वाली हूँ 11 गिलास पानी। 11 गिलास पानी डाल के इसको ढक्कन से ढक देना है और तेज फ्लेम पे शुरू के 5 मिनट आपको तेज फ्लेम पे रखना है तब तक कि पानी बॉयल हो, और उसके बाद उसको मीडियम फ्लेम पे करके चावल को पकाना है। अगर आपके पास घी अवेलेबल हो तो ऊपर से थोड़ा घी डाल दीजिए। इस समय मेरे पास घी अवेलेबल नहीं था तो मैंने घी का इस्तेमाल नहीं किया है। और आपको अगर और भी बहुत सारी इजी, टेस्टी और क्विक बनने वाली रेसिपीज़ देखनी होगी तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल के प्लेलिस्ट पे एक बार विजिट ज़रूर करिएगा। आपको बहुत सारी यूनिक, इजी, क्विक रेसिपीज़ मिल जाएगी बच्चों के लिए, शुगर के पेशेंट्स के लिए, व्रत में खाने के लिए, हर तरह की recipes, natural remedies, home remedies की अलग अलग प्लेलिस्ट है जो हर एज ग्रुप के लिए बहुत यूज़फुल है, तो उस पर क्लिक करके देखिएगा। और अगर आपको मेरे चैनल की प्लेलिस्ट अपने लिए यूज़फुल लगेगी तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, सब्सक्राइब बटन या फॉलो बटन को क्लिक कर लीजिए। मैं जो भी वीडियोस अपलोड करूँगी सबसे पहले आपको फ्री ऑफ कॉस्ट उस वीडियो का अपडेट मिल जाएगा। तो अब मैंने पानी डाल दिया और इसको अब ढक देंगे 5 से 7 मिनट तेज आंच पे जब तक ये पानी बॉयल होगा, और उसके बाद मीडियम फ्लेम पे इसको 10 मिनट के लिए पकाना है और उसके बाद ये Mix Vegetable pulao जो है वो तैयार हो जाएगा। साथ में इसे चटनी के साथ सर्व करना है। तो अगर आप अभी तक रेसिपी देख रहे हैं और लाइक बटन दबाना भूल गए हैं तो प्लीज़ लाइक बटन को दबाइएगा, कमेंट करके बताइएगा कि क्या इस Lockdown के समय में, इस टफ सिचुएशन में आपने किसी 50 को तो नहीं किया, एक को भी अपने हाथों से बना करके कुछ खिलाया है और कैसा फील होता है आपको, क्योंकि ये एक ऐसा काम है ना जो बहुत अच्छी फीलिंग देता है और अगर आप खुद से कुछ करते हैं किसी के लिए तो वो बहुत अच्छी फीलिंग देता है। तो प्लीज़ ज़रूरी नहीं है कि आप 100-50 लोगों को खिलाइए, लेकिन अगर संभव हो तो 1 से 2 लोग की मदद तो ज़रूर करिए। तो अब चलिए देखिए ये पानी बॉयल हो गया तो मीडियम फ्लेम पे मैंने इसको पका लिया। अभी ये चावल पक रहा है और पकने के बाद 7 से 10 मिनट के बाद मैंने इसको खोल के देखा तो ये पूरा Mix Vegetable Pulao तैयार हो गया है। चटनी के साथ मैंने लोगों में इसको Distribute करने की पूरी तैयारी कर ली है।
Behind music.
तो अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी होगी तो please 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 like comment ज़रूर करिएगा और घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए, हेल्दी रहिए, बाहर अभी मत निकलिए जब तक कि आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत ना हो, और सेफ रहना अभी ज़्यादा ज़रूरी है, हेल्दी रहना।
Behind music.